हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी के अपने YouTube channel the technical job पे स्वागत है। दोस्तों मैं आपके लिए न्यू जॉब रिक्वायरमेंट की इंफॉर्मेशन लेकर आ गया हूं। जी हां दोस्तों, न्यू जॉब रिक्वायरमेंट की बात करें तो Vodafone आइडिया कंपनी की तरफ से यहां पर मल्टीपल पोस्टों के लिए नई नई जॉब अपडेट जारी कर दी गई है। दोस्तों अगर आप Vodafone आइडिया कंपनी के अंदर जॉब के लिए इंटरेस्टेड है तो यहाँ पर आपके लिए अच्छा मौका रहने वाला है। तो आज हम बात करने वाले हैं Vodafone आइडिया रिक्वायरमेंट 2022 के बारे में। दोस्तों यहाँ पर सैलरी पैकेज की बात करें तो सैलरी पैकेज आपका उन्नीस हज़ार रुपये से लेकर पचपन हज़ार रुपये पर मंथ तक आपको यहाँ पर सैलरी पैकेज मिलने वाला है। नो फीस नो एग्जाम रखा गया है, यानी यहाँ पर आपका कोई भी एग्जाम नहीं होने वाला है, डायरेक्ट आपका इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन होने वाला है। यहाँ पर अप्लाई की बात करें तो आपको अप्लाई ऑनलाइन करना होगा। ऑल इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाला है। ऑल इंडिया के मेल और फीमेल सभी कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई आपको किस प्रकार से करना होगा मैं आपको यहाँ पर इस वीडियो के अंदर स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। इससे पहले दोस्तों आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट करें तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले, क्योंकि मैं इस यूट्यूब चैनल पर परमानेंटली पार्ट टाइम और फुल टाइम जॉब से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूं। तो दोस्तों अब हम चलते हैं Vodafone आइडिया कंपनी की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया है इसके बारे में और जान लेते हैं कौन कौन सी पोस्टों के लिए जॉब रिक्वायरमेंट आई हुई है, जॉब लोकेशंस कहाँ कहाँ रहने वाली है, सिलेक्शन प्रोसेसिंग किस प्रकार से रहेगा, सारी जानकारी हम यहाँ पर डिटेल से बात करने वाले हैं। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं Vodafone आइडिया के द्वारा यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी किया गया है Vodafone idea requirement 2022 new job vacancy 2022। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं Vodafone आइडिया के लिए यहाँ पर 2022 के लिए न्यू जॉब रिक्वायरमेंट जारी कर दी गई है। दोस्तों आगे हम कंपनी की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको डायरेक्ट Vodafone आइडिया कंपनी के द्वारा यहाँ पर जॉब प्रोवाइड की जाएगी। यहाँ पर आपको किसी भी कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड पर जॉब नहीं मिलने वाली है। दोस्तों अगर आपका यहाँ पर एक बार सिलेक्शन हो जाता है तो आपको यहाँ पर परमानेंट जॉब मिलने वाली है। जॉब पोस्ट की बात करें तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, यहाँ पर आपको मल्टीपल पोस्टों के लिए आपको जॉब रिक्वायरमेंट रहने वाली है। यहाँ पर अलग अलग पोस्टों के लिए जॉब रिक्वायरमेंट आई हुई है। जॉब लोकेशंस भी यहाँ पर पोस्ट वाइज अलग अलग रहने वाली है। तो आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जिस भी लोकेशंस के अनुसार अप्लाई करना चाहते हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आप यहाँ पर एक से अधिक पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी यहाँ पर अलग अलग पोस्टों के लिए अलग अलग रहने वाली है। आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर अप्लाई की, तो अप्लाई आपको ऑनलाइन करना होगा। ऑनलाइन अप्लाई बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाला है। अप्लाई ऑल इंडिया के कैंडिडेट कर सकते हैं, मेल और फीमेल सभी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर जॉब रिक्वायरमेंट आई हुई है। जॉब लोकेशंस की बात करें तो ऑल ओवर इंडिया रहने वाली है, यानी यहाँ पर अलग अलग पोस्टों के लिए अलग अलग लोकेशंस रहने वाली है। ऑल इंडिया लोकेशंस के लिए जॉब रिक्वायरमेंट रखी गई है। यहाँ पर एज की बात करें तो एज क्राइटेरिया 18 वर्ष से अधिक होना चाहिए। 18 वर्ष से कम के कैंडिडेट है वो यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते हैं। 18 ईयर से अधिक के मेल और फीमेल सभी कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं।
सैलरी की बात करें तो यहाँ पर सैलरी पैकेज आपको अपने एजुकेशन, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस और आपकी पोस्ट के अनुसार यहाँ पर सैलरी पैकेज रहने वाला है। यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेसिंग की बात करें तो आपका सिलेक्शन प्रोसेसिंग यहाँ पर कंपनी के नियम के अनुसार सबसे पहले आपका यहाँ पर नॉर्मल टेस्ट होगा, उसके बाद में आपका एचआर टीम के द्वारा इंटरव्यू होने वाला है। दोस्तों यहाँ पर इंटरव्यू इंपॉर्टेंट सा रखा गया है, इंटरव्यू के अनुसार ही यहाँ पर आपकी सैलरी डिपेंड करने वाली है। एजुकेशन क्वालिफिकेशंस की बात करें तो मिनिमम टेंथ पास कैंडिडेट होना चाहिए। टेंथ पास से लेकर ग्रेजुएट तक के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फीस। तो यहाँ पर सभी कैटेगरी कैंडिडेट के लिए एप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रखा गया है। यहाँ पर आपको एक रुपया भी पे नहीं करना होगा। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपको अप्लाई किस प्रकार से करना होगा। दोस्तों अप्लाई का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर वोडाफोन आइडिया कैरियर का पेज ओपन हुआ मिल जाएगा। आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आना होगा और आप यहाँ से जॉब है वो सर्च कर सकते हैं। अदरवाइज आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे तो आपको यहाँ पर अलग-अलग पोस्टों के लिए यहाँ पर अलग-अलग लोकेशंस के लिए जॉब रिक्वायरमेंट मिल जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं अहमदाबाद के लिए यहाँ पर 14 जनवरी 2022 को यहाँ पर जॉब पोस्ट आई हुई है। नई दिल्ली के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं आज की डेट 14 जनवरी 2022 को जॉब रिक्वायरमेंट आई हुई है। इस प्रकार से आप अपनी लोकेशन और पोस्ट के अनुसार यहाँ पर किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको यहाँ पर अलग-अलग मिल जाएगी, बेंगलोर, नई दिल्ली, पुणे, बेंगलोर। इस प्रकार से आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ डेमो के लिए नई दिल्ली जो पोस्ट के लिए, तो आपको यहाँ पर उस पोस्ट पर आपको क्लिक करना होगा। जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट पर आपको जाकर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे इसके बाद में आपको यहाँ पर नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आना होगा। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर आएंगे तो आपको यहाँ पर अप्लाई now का बटन मिल जाएगा। यहाँ से आप अप्लाई now button पर क्लिक करके यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज आपको यहाँ पर नीचे की तरफ जाना होगा और आपको यहाँ पर नीचे की तरफ भी आपको अप्लाई now का बटन मिल जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ से भी आप अप्लाई now button पर क्लिक करके यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।